क्या आप जानना चाहते हैं कि बहुत ही कम समय लगाकर, बहुत ही कम समय देकर आप बहुत ज्यादा फेमस कैसे हो सकते हैं? बहुत ही बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर्स, बहुत ही बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटीज इस ट्रिक का इस्तेमाल करती है। अब ये ट्रिक सही है या फिर गलत है, ये तो आप मुझे लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। लेकिन हम जानते हैं आज कि बहुत कम समय लगाकर आप बहुत ज्यादा फेमस कैसे हो सकते हैं। इस ट्रिक को जानने से पहले आप एक बहुत ही छोटी सी स्टोरी को सुनिए और समझिए कि लोग इस ट्रिक का इस्तेमाल कैसे करते हैं। एक बार की बात है, एक ततैये को फेमस होने की सूझी। ततैया जानते हैं ना आप? हाँ, वही जो कहीं एक जगह काट ले तो वो हिस्सा सूज जाता है। अब उसने सोचना शुरू किया कि मैं ऐसा क्या करूं जिसके कारण मैं बहुत ज्यादा फेमस हो सकता हूं। तो उसने सोचा कि मेरे अंदर एक टैलेंट है, यदि मैं किसी व्यक्ति को काटूंगा तो उसका वो हिस्सा बहुत ज्यादा सूज जाएगा, तो मुझे कुछ तरकीब लड़ाना पड़ेगा। अब उसने तरकीब लड़ा ली कि उसे करना क्या है। अब वो धीरे-धीरे राजा के घर की ओर बढ़ा और वहां पर जाकर उसने देखा कि राजा का छोटा बेटा इत्मीनान से सो रहा था। ततैया राजा के लड़के के पास गया और उसके गाल पर जोर से काट लिया। अब वो लड़का खूब रोने लगा, चिल्लाने लगा, लेकिन वो ततैया भागा नहीं। उसने उसे फिर डंक मारा, फिर से काटा। अब वो लड़का और पागल हो गया, चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ। इतने में बहुत सारे लोग उसके पास आकर इकट्ठा हो गए, लेकिन ततैया फिर भी नहीं माना। राजा के सेवादार आए और उस ततैये को भगाने की बहुत कोशिश करने लगे, लेकिन फिर भी वो ततैया भागा नहीं। उसने वो राजा के सेवादारों को भी काट लिया। अब पूरे नगर में हलचल मच गई। सभी लोग चिल्लाने लगे कि अरे राजा के बेटे को ततैया काट लिया, अरे बहुत सारे लोगों को ततैया काट लिया। और इससे क्रोधित होकर राजा और रानी दोनों वहां पर आ गए। अब ततैया हार नहीं माना, वो अभी भी वही था। और अब राजा और रानी के आने पर उसने उन दोनों पर भी अटैक कर दिया और उन दोनों को भी काटा और उन दोनों को भी सुझा डाला। अब ये बात आग की तरह पूरे राज्य में फैल गई कि राजा के बेटे को, उनके सहयोगियों को और राजा और रानी को एक ततैया जोर से काट लिया और सारे के सारे लोग सूजे पड़े हुए हैं। अब पूरे राज्य में जो भी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से मिलता वो सिर्फ यही बात करता कि एक ततैया है जिसने राजा के बेटे को काट लिया, राजा को काट लिया, रानी को काट लिया। सिर्फ यही बात पूरे के पूरे राज्य में होने लगी। अब बाद में सैनिकों ने उस ततैये को मार दिया, लेकिन जाते जाते वो ततैया बहुत ज्यादा फेमस हो गया। अब आप खुद सोचकर देखिए, बहुत सारे सेलिब्रिटीज और बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स बहुत ही कम समय में फेमस होने के लिए बहुत सारी ऐसी चीजें करते हैं जो दिखने में बहुत ही ऊटपटांग होती है। आपको लगता है कि ये व्यक्ति ऐसा क्यों कर रहा है, या फिर आपको लगता है कि ये व्यक्ति तो इतना बड़ा है, ये ऐसे कैसे कर सकता है। ऐसी चीजें इसको शोभा नहीं देती है, लेकिन फिर भी वो ऐसी चीजें करते हैं। अब सोच कर देखिए कि वो ऐसी चीजें क्यों करते हैं, क्योंकि उन्हें बहुत ही कम समय में, उस समय में बहुत सारा फेम मिल जाता है। अब वो चीज चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, वो आपको अच्छी लग रही हो या फिर बुरी लग रही हो, लेकिन एक चीज वहां पर जरूर हो रही है कि वो व्यक्ति उस चीज को करने के कारण लोगों के बीच में फेमस हो चुका है। और धंधे का एक नियम है, जहां पर लोग इकट्ठा होते हैं वहां पर कंपनीज, वहां पर ब्रांड्स अपना पैसा लगाते हैं। और इसी चक्कर में उस व्यक्ति को जो थोड़े समय के लिए या बहुत समय के लिए फेमस होता है, उसे अच्छा खासा पैसा वहां पर कमाने को मिल जाता है।
अब ये सही है या गलत है ये तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, लेकिन ये होता जरूर है। आप अपने समाज में कहीं भी इस चीज को जरूर देख सकते हैं। यदि बात समझ में आई और वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर जरूर करें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। धन्यवाद।